राजस्थान कांग्रेस कमेटी के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के घर पर ईडी का छापा पड़ा है। ये छापा क्यों पड़ा है? बताया जा रहा है कि पेपर लीक, रीट में पेपर चोरी जैसे प्रकरणों को लेकर किया जा रहा है। लेकिन गोविंद सिंह डोटासरा पहले भी कह चुके हैं, अभी भी कह रहे हैं कि पेपर चोरी से, पेपर लीक से उनका कोई वास्ता नहीं है और न ही किसी तरह का पेपर चोरों से उनका कोई कनेक्शन है। हाँ, गोविंद सिंह डोटासरा जब भी संघ और भाजपा पर हावी होते हैं या उनकी कार्यशैली को रिकाउंटर करते हैं तो उनके ऊपर ऐसी कार्रवाई होती है। वर्तमान में राजस्थान प्रदेश कांग्रेस के सबसे शीर्ष नेता के रूप में गोविंद सिंह डोटासरा, उनकी आक्रामक शैली और त्वरित निर्णय क्षमता के लिए वो जाने जाते हैं। लक्ष्मणगढ़ से वो विधायक हैं और राजस्थान के शिक्षा राज्य मंत्री रहे हैं तीन साल तक। कई सारे शिक्षा के नवाचार किए हैं। केंद्र सरकार ने भी जब शिक्षा के नवाचार नीतियों और उपलब्धियों का मापदंड नापा देश भर में, उसमें राजस्थान अव्वल आया है। लेकिन अब राजनीति किस हद तक चली गई है कि चुनाव के समय उनको टारगेट किया जा रहा है। लेकिन ये तय मानिए, गोविंद सिंह डोटासरा पर ईडी की कार्रवाई उनके प्रति सहानुभूति ही की लहर पैदा करेगी, उनको फ़ायदा ही होगा, उनको कोई नुकसान नहीं है। पहले बात तो वो इससे पाक साफ हैं और गोविंद सिंह डोटासरा जिस स्टाइल में काम करते हैं वो स्टाइल बहुत कम लोगों की है। आज गोविंद सिंह डोटासरा जैसे जिम्मेदार, समझदार और बहादुर लोगों की ज़रूरत है। हालांकि उन्हें लक्ष्मणगढ़ में विशेष रूप से घेरा जा रहा है, उनको डिस्टर्ब किया जा रहा है, उनके ऊपर कई तरह के लांछन लगाए जा रहे हैं, लेकिन किसी भी तरह का आरोप उनके ऊपर सिद्ध नहीं हुआ है। केवल आरोप ही आरोप लगाए जा रहे हैं। आरोप तो किसी पर कोई भी लगा सकते हैं। तो गोविंद सिंह डोटासरा इसका खुलकर मुकाबला भी करेंगे और आने वाले समय में किस तरीके से राजस्थान के चुनाव के परिणाम रहेंगे वो भी इस कार्रवाई से बहुत कुछ समीकरण चेंज करेंगे। अभी उनके जयपुर वाले ठिकानों पर सीकर जो कोचिंग है, जबकि उनके कोई ठिकाना नहीं है, उनका तो सीकर में घर है, जयपुर में घर है और उनका कोई कारोबार नहीं है। जो कोचिंग इंस्टीट्यूट उनसे संबंधित बताया जा रहा है वो तो कुछ युवा चलाते हैं। संपर्क किसी का भी किसी से हो सकता, आपका भी किसी से संपर्क हो सकता है, लेकिन संपर्क होना किसी अपराध में शामिल होना नहीं है। लोकतंत्र इसमें सभी तरह के लोग एक दूसरे से मिलते हैं, फ़ोटो खिंचवाते हैं, वीडियो बनाते हैं, तो किसी फ़ोटो वीडियो से किसी का कनेक्शन कर देना उचित नहीं है। और जिस तरीके से विद्वेषतापूर्ण कार्रवाई देश में या प्रदेश में हो रही है तो ये उचित नहीं है। इससे लोकतंत्र का माहौल भी एक तरह से बिगड़ता है। उम्मीद है कि सभी लोग इस बात को समझेंगे, राजनीतिक पार्टियां भी, और द्वेषपूर्ण कार्रवाई से बचेगी तो हमारे लोकतंत्र की खूबसूरती रहेगी।